Hello guys, welcome back to a new video. आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे अगले पूरे हफ्ते के व्यू के बारे में। तो गाइस पहले मैं एक बहुत छोटी सी चीज़ बता देता हूँ। आई थिंक ट्यूसडे को मुहर्रम की छुट्टी है एंड थर्सडे को रक्षाबंधन की छुट्टी है। एक्सपायरी वेंसडे को होगी एंड uh, जो अगला हफ्ता है उसमें तीन दिन ही ट्रेडिंग डेज है। तो इस चीज़ को ध्यान रखना कि एक्सपायरी सिर्फ दो सेशंस के अंदर है और uh, उसके बाद हम लोग को सिर्फ एक सेशन ही मिलेगा। तो मतलब कि तीन ट्रेडिंग सेशन का ये वीक है और डीके भी थोड़ा सा ज़्यादा होगा, राइट। तो इस चीज़ को पहले हम लोग क्लियर कर लेते हैं। अच्छा, स्टार्ट करते हैं हम लोग यहाँ पे NIFTY के साथ। जो कोई भी फर्स्ट टाइम इस वीडियो को देख रहा है, telegram के अंदर जाओ, बारह हज़ार लोगों की हमारी ऑलरेडी बहुत अच्छी कम्युनिटी है, उसको जाकर ज्वाइन करो, आप लोगों को सारी हेल्प मिलेगी डे टू डे बेसिस पे एंड वहाँ पर आप सारी चीज़ों का ट्रैक रख सकते हो। Just a single place for all of you, जहाँ पर आपको किसी और चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, सारी एनालिसिस मिलेगी, राइट। अभी ऑल्सो मैंने बहुत सारे स्टॉक्स के चार्ट्स डाले हैं जो आप लोग I think ICICI bank अपने ऑल टाइम हाई के पास है, एक्सिस बैंक का चार्ट डाला है मैंने, सुजलॉन का डाला है। तो जितने भी अच्छे अच्छे स्टॉक्स हैं सबके मैंने चार्ट्स डाल रखे हैं, आप जाकर उसको भी चेक कर सकते हो। स्टार्ट कर लेते हैं गाइस NIFTY के साथ। NIFTY का ओवरऑल बड़े टाइम फ्रेम पर अगर हम लोग देखें तो इस पर तो हम लोगों ने वेव काउंट लगा रखा है। एक फ्रेश चार्ट ले लेते हैं, आई थिंक इसके अंदर एक फ्रेश चार्ट ले लेते हैं। अच्छा हाँ, बाय द वे ये जो रेड और ग्रीन लाइंस हैं गाइस, ये मैं आप लोगों को बता दूं, अगर आप नोटिस करोगे तो आपको इन लाइंस पर ये पता लग जाएगा कि इन लाइंस पे बहुत मेजर ट्रेंड रिवर्सल होता है। मतलब कि इन लाइन से हम लोगों को एक बहुत अच्छा ट्रेंड देखने को मिलता है, चाहे वो किसी भी साइड हो। जैसे कि आप यहाँ पे देखो, इस टॉप वाले दिन एक ग्रीन लाइन लगी हुई है, राइट। सिमिलरली यहाँ पे ये फॉल हुआ है, यहाँ पे uh, यहाँ पे ये बहुत अच्छा ट्रेंड रिवर्स हुआ है एंड सिमिलरली यहाँ पे इस ग्रीन लाइन पे बहुत अच्छा ट्रेंड रिवर्सल हमको देखने के लिए मिला है। तो जो रेड लाइन है ये अप्रोच कर रही है अगस्त के एंड में एंड आई थिंक इस रेड लाइन से हम लोगों को एक बहुत अच्छा फॉल देखने को मिल सकता है, मतलब एक और ट्रेंड रिवर्सल देखने को मिल सकता है। तो इस चीज़ को आप थोड़ा सा याद रखना। अच्छा, कोई पूछे कि ये क्या है, ये बेसिकली मर्क्यूरी जो प्लानट है उसकी कुछ मूवमेंट्स होती हैं जो कि हम Technical Analysis में भी थोड़ी सी एस्ट्रोलॉजी को यूज़ करते हैं। इट्स जस्ट सिर्फ मर्क्यूरी के मूवमेंट्स को हम लोग यूज़ करते हैं, रेट्रोग्रेड मूवमेंट्स और ईस्ट इलोंगेशन वेस्ट इलोंगेशन जो कि twenty two and half degrees पर होता है। Technical Analysis में हम सिर्फ इतना ही यूज़ करते हैं एस्ट्रोलॉजी को। तो ये वो लाइंस मैंने आप लोगों के लिए ऑलरेडी मार्क कर रखी है विद डेट्स, तो अगर आप लोगों को ये जानना है तो आप जान लो। कंप्लीटली ऑफ रिलेटेड टॉपिक पर आगे NIFTY पर आते हैं, राइट। हाँ, तो NIFTY में गाइस अगर हम लोग यहाँ पर बात करें, NIFTY में एक ओवरऑल बहुत बड़ा एक चैनल सा देखने को मिल रहा है, राइट। अरे नहीं चाहिए भाई तेरा रिग्रेशन ट्रेंड।
यहाँ के टॉप से हम लोग एक बहुत इजीली एक चैनल ड्रॉ आउट कर सकते हैं एंड हम लोग को ऐसा कुछ देखने के लिए मिल रहा है, राइट। अब अगर हम लोग इसको नोटिस करें बहुत अच्छे से तो ये जो चैनल का टॉप है ये निकल कर आ रहा है सत्रह हजार सात सौ। इसका मतलब कि हमारा जो सत्रह हजार आठ सौ पर टॉप लगने वाला नैरेटिव था वो कहीं ना कहीं यहाँ पे हम लोग को सच होता हुआ दिख सकता है। क्यों दिख सकता है? क्योंकि तीन बार हम लोग को मार्केट बहुत ही मेजर वे में सेम ट्रेंड लाइन से रिजेक्ट होता हुआ दिखा है। एंड यहाँ पर आप देखो, और हर बार आई थिंक मार्केट ने बहुत अच्छा शार्प फॉल ही दिया है, मतलब कि यहाँ पर बहुत ही ज्यादा बड़ी सप्लाई प्रेजेंट है। एंड आई थिंक मार्केट अगर यहाँ तक पहुंच जाता है कैसे भी करके तो हम लोग को वापस से एक बहुत अच्छी सेलिंग अपॉर्चुनिटी देखने को मिलेगी on the daily time frame. Although मेरे को नहीं लगता कि ये वाला जो वीक है ये वो वीक होगा जिसके अंदर हम लोग को ये चीजें देखने को मिलेंगी। I think within next six to seven trading session हमको ये देखने को मिल सकता है। Also I am a massive bear on the market right now. क्यों, ये मैं आपको एलियट वेव्स के अकॉर्डिंग बता चुका हूँ। फिर से अगर मैं आप लोगों को थोड़ा सा बताऊं तो मेरे अकॉर्डिंग एलियट वेव्स के अंदर जो कि यहाँ पर है फोर आवर टाइम फ्रेम पर अगर हम लोग बात करें तो मैंने आपको बताया था मैक्रो इंपल्सिव वेव बन रहा है, राइट। मैक्रो इंपल्सिव वेव में क्या होता है कि हमारी एक जो वेव होती है उसके अंदर उसके अंदर पहले हमको बड़ी पांच वेव्स देखने को मिलती है और फिर उसके बाद यूजुअल टू थ्री फोर फाइव, मतलब कि मोटा मोटा अगर आप मान लो तो अगर हम इन सारी वेव्स को काउंट करेंगे तो one two three four five six seven eight nine proper waves हमको देखने को मिलती है, मैक्रो इंपल्सिव वेव में होता है, ठीक है। तो एक मैक्रो इंपल्सिव वेव हम लोगों को देखने के लिए मिली और अब यहाँ पर चलो मैं मान लेता हूं कि सत्रह हजार पांच सौ टॉप नहीं है, सत्रह हजार छह सौ टॉप है, सत्रह हजार सात सौ टॉप है, बट टॉप यहीं पर ही है। ऐसा नहीं हो सकता कि जी पांचवी वेव बननी बाकी है बिना करेक्शन के ये बीस हजार भाग गया, इक्कीस हजार भाग गया, ऐसा simply it is not at all possible, ठीक है। नाउ दैट बीइंग पुट, अब अगर हम लोग इस चीज को थोड़ा सा एनालाइज करने का ट्राई करें तो हम लोग को ये चीज बहुत क्लियरली पता लग जाएगी कि इससे ज्यादा ऊपर मार्केट की गुंजाइश नहीं है। यहां से मार्केट को नीचे जाने का ट्राई करना चाहिए और करेगा भी, जैसा कि हम पिछले तीन चार ट्रेडिंग सेशंस में देख चुके हैं। यहाँ पे सत्रह हजार चार सौ नब्बे का जहां टॉप लगा वहां से कल बहुत अच्छा सेल ऑफ देखने को मिला एक्सपायरी वाले दिन, और उसके बाद फर्दर हमको एक और आज एटलीस्ट एक ट्राई देखने को मिला, राइट। तो आई थिंक ओवरऑल एक डायमंड पैटर्न जैसा बन रहा है। मैंने आपको एक सेवन वेव स्ट्रक्चर के बारे में बताया था मंडे वाली वीडियो में, तो uh, एक वो पैटर्न देखने को मिल रहा है जिससे हमको एक बहुत अच्छी रिवर्सल देखने को मिल सकता है। तो ओवरऑल जो है structure is on the bearish side. अच्छा, अगर हम इसको बड़े टाइम फ्रेम पर देखें इन आरएसआई, तो आरएसआई भी अगर आप देखो तो गाइस बहुत ही ज्यादा ओवर एक्सटेंडेड है। हमको यूजुअली आरएसआई इतना ओवर एक्सटेंडेड नहीं देखने को मिलता। लास्ट टाइम अभी जिस ट्रेंड लाइन की बात कर रहे थे उस ट्रेंड लाइन से जब भी मार्केट टकराया था अठारह हजार पे, आरएसआई ज्यादा देर के लिए नहीं गया था ऊपर, राइट, यहीं से ही मुड़ गया था। बट अभी आप क्लियरली देखो कितनी ज्यादा देर से, कितना ज्यादा टाइम हो चुका है इसे एक पर्टिकुलर आरएसआई को ओवर बॉट रीजन में है ना। तो अभी आई थिंक आप लोगों को थोड़ा सा ऊपर की पोजीशंस बनाने से पहले सोचना चाहिए, जो कि मार्केट ओवरऑल एक बेयरिश नैरेटिव के अंदर है। हम लोग एलियट वेव के अकॉर्डिंग देखें, हम लोग प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग देखें, हाँ ऐसा कुछ हो सकता है कि जो डेटा पॉइंट्स हैं, जो बाइंग सेलिंग का डेटा आता है उसके अकॉर्डिंग आपको देखने को मिल सकता है कि एफ आईज की कोई बड़ी बाइंग हो रखी है, बट आई थिंक उससे आप लोगों को थोड़ा ऐसा बहकना नहीं चाहिए। ओवरऑल मार्केट का जो नैरेटिव है वो मेरे अकॉर्डिंग बियरिश है, तो मैंने आप लोगों को ये चीज़ बता दी। इसके बाद गाइस BANKNIFTY की अगर हम लोग बात करें, हाँ BANKNIFTY के अंदर मैंने फ्रैक्टल देखा था तो फ्रैक्टल से थोड़ा सा लग रहा था, but all in all bank Nifty भी एक बहुत बड़े रेजिस्टेंस पर आकर खड़ा हुआ है ऑलमोस्ट। अगर हम इस पूरे को क्लियर करें एंड यहाँ पर हम लोगों को राइट एक ब्रेकआउट देखने के लिए मिला, और ओवरऑल अगर हम लोग इसकी फिबोनाची की बात करें तो बहुत बड़ा रेजिस्टेंस है 61.8% वाला मार्क, राइट। तो 61.8% वाला मार्क टूटेगा, हमको 39,000 आता हुआ दिखेगा बहुत इजीली, बहुत ज़्यादा प्यार से। मैं आप लोगों को एक फ्रैक्टल के बारे में भी मंडे वाली वीडियो में बता चुका हूँ कि क्यों 39,000 हम लोगों को देखने के लिए मिलेगा अगर ये हाई कटा तो, जो कि आई थिंक आप सब लोगों ने देख ही लिया मंडे वाली वीडियो। तो मोटा मोटा अगर आप मान के चलो 38,150, 200 ये लेवल्स अगर नहीं टूटते हैं तो BANKNIFTY काफ़ी ज़्यादा बड़े ट्रबल में है। अगर ये लेवल टूट गए आपको 39,000, 39,500 ये लेवल्स बहुत ईजिली आते हुए देखने को मिल जाएंगे। तो आप लोगों को बस इतना सा ही ट्रैक रखना है, हमको BANKNIFTY में एलियट वेव की ज़रूरत नहीं है क्योंकि बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल होता है, इतना हम लोग ट्रैक नहीं रख पाते हैं। तो आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ 38,200 टूटने का वेट करना है। 38,200 टूटा, ये 39,000 भी भागेगा या 40,000 भी भागेगा। As of now major resistance है पूरी, जो ये ऑल टाइम हाई बना था इससे लेके अभी जो हमारा सबसे रिसेंट लोकल लो है मार्च के अंदर 22 में, इस पूरे का अगर हम फिबोनाची रिट्रेसमेंट देखें तो 61.8% पर अभी हम लोग खड़े हुए हैं। And I think this should be the major resistance at least for now, ठीक है। I think that's pretty much it from my side guys. अगर आप लोगों को कंटेंट पसंद आया हो तो ज़्यादा ज़्यादा इस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। हम लोग रोज़ आप लोगों के लिए ऐसे कंटेंट डालने का ट्राई करते हैं। अभी हमारी जो रेगुलर व्यूअरशिप है वो ऑलमोस्ट हर वीडियो पर ढाई हज़ार व्यूज़ जाते हैं, तो I am very grateful, I am very happy कि लोग हमारे कंटेंट को पसंद कर रहे हैं। एंड बहुत सारे लोगों के मैसेजेस भी आते हैं, कमेंट्स भी आते हैं कि बहुत ज़्यादा हेल्प हो रही है लोगों को। कुछ लोगों को हेल्प नहीं भी हो पाते, कुछ लोग अच्छा नहीं भी लिखते हैं, ठीक है। That I pretty much understand कि ऑब्वियसली बात है, हम लोग हर किसी को सेटिस्फाई नहीं कर सकते। And guys obviously we are humans, तो not daily we will be correct, but पिछले दो महीने में आई थिंक हम लोगों का व्यू सिर्फ पाँच या छः दिन ही गलत हुआ है एलियट वेव एनालिसिस के अकॉर्डिंग।
तो लोग ये चीज़ भूल जाते हैं कि हफ्ते में हम चार दिन सही है, अगर एक दिन गलत हो भी जाते हैं कैसे भी करके, जैसा कि आप लगा लो हम लोगों ने स्टार्टिंग के चार दिन की prediction, Monday absolute point on prediction, जो भी हम लोगों ने बताया गैप अप खुलेगा, गैप डाउन खुलेगा, नीचे रहेगा मार्केट, ऊपर रहेगा, एब्सोल्युटली हंड्रेड परसेंट करेक्ट। ट्यूसडे को ninety five percent analysis correct था, वेंसडे को हंड्रेड परसेंट करेक्ट था, थर्सडे को हंड्रेड परसेंट करेक्ट था एनालिसिस। फ्राइडे को मैंने आ, आज के दिन के लिए जो बताया था आ, वो ये बताया था कि मार्केट जो है वो गैप डाउन खुलेगा। बाय द वे ये वीडियो मैं फ्राइडे को बना रहा हूँ तो इसीलिए मैं बोल रहा हूँ, मेरे अकॉर्डिंग मैंने थर्सडे को वीडियो डाला था। और हाँ, हम लोग मार्केट आवर्स में ही वीडियो को डालते हैं, राइट। एस जी एक्स को देख के हम लोग प्रेडिक्ट नहीं करते हैं कि आ, ऐसा रहेगा मार्केट वैसा रहेगा। प्रॉपर हम लोग एलियट वेव्स के अकॉर्डिंग मार्केट आवर्स में तीन बज के दस मिनट में मैं वीडियो डालता हूँ ताकि लोगों की हेल्प हो पाए, क्योंकि लोग छः बजे शाम को कमेंट कर रहे होते हैं कि भाई सर अब हम क्या करें। तो यार उस केस में मैं भी क्या ही बताऊँ आपको, छः बजे मार्केट बंद होता है, आप भी क्या कर लोगे मैं भी क्या कर लूँगा। तो हम लोग मार्केट आवर्स में वीडियो डालते हैं, आप ट्राई क्या करो मार्केट आवर्स में देखने का। और मैं क्या बात बता रहा था वो मैं कम्प्लीटली ऑफ टॉपिक हो गया, but I think that's pretty much it. I'll see you guys in the next video. तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।